नमस्ते मैं हूँ Dr. सुरेश और Teacher Education Simplified चैनल में आपका स्वागत है यह वीडियो है एक वीडियो कम्प्रेसर एक के बेरे में जिसका नाम है वीडियो कम्प्रेसर, Fast, Compress Video & Photos जिसकी मदद से आप वीडियो या फोटो की साइज कम कर सकते हैं कम्प्रेस कर सकते हैं इह एप प्लेच टोर पर अवलेबल है जिसका साइज भी बहुत कमै PeroITY यह इंस्टवल कर लिया है इंस्टाल होते ही आपको यहां बहुत ज़्यादा फीचर्स नहीं है बहुत कम फीचर्स है लेकिन वीडियो कॉंप्रेसिंग बहुत अच्छी है फर एक्जम्पल यहां पर यह ओपन होगा फोल्डर उससे पहले आपको रिखा दू कि यहां पर फोटो भी कॉंप्रेस कर सकते है को मतलब यह होता है कि उसकी साइज कम हो जाएगी उसकी कॉलिटी भी लॉस होगी जैसे यह बहुत बड़ा वीडियो है, size 200 MB से उपर है, इसको reduce करना चाहता हूँ अब जाब reduce करने के लिए इतने सारे option है, आप चाहे तो पहला option है, compress video दूसरा है, cut करके compress करना है, फिर fast forward मतलब उसका speed बढ़ जाएगा हम यह भी कर सकते हैं कि वीडियो में से हम, इसकी MP3 फाइल अलग निकाल सकते हैं, मतलब audio अलग कर सकते हैं, सिर्फ audio फाइल से हो सकते हैं तो देखते हैं कि वीडियो compress किस तरह से करते हैं, compress करने के बाद यह options आए है high quality में जिस भी size में आपको चाहिए, resolution में चाहिए, आपको वहाँ उस पर click करना है, उन्होंने recommended डिया है, आपको जैसे की regular अगर आपको resolution पता है, तो जो भी आपकी requirement है, उस हिसाप से सिर्फ आपको उसके उपर click करना है, आप चाहे तो उसमें से audio निकालना है, तो और भी size कम हो जाएगा, उसके जूसरी टाब है low quality वाली, low quality में और भी ज्यादा quality loss हो जाएगी, और size और भी reduce हो जाएगी, custom अगर आपके पास कोई dimension है, आपके पास कोई requirement है, किस तरह से आपको करना है, तो आप यहाँ पर set करके, उसको video size compress कर सकते हो, जैसे कि आपको बताया गया है, कि video 3MB से उपर नहीं होना चाहिए, तो आप यहाँ पर 3MB का size fix कर सकते है, जो भी आपको अच्छा लगता है, जो भी आपको size चाहिए, compress करने के बाद, तो उसकर आप click किजिए, और इस तरह से यह compress हो रहा है, compress होने के बाद यह gallery में save हो जाएगा, आपको size छोटा है, fast है, शि जिब इस पर advertise बहुत जादा आते है, यह compress हो जाएगा, और उसके बाद यह आपको gallery में दिख जाएगा, इस तरह से हम इस app की मदद से कोई भी वीडियो compress कर सकते है, thank you